pregnancy में बहुत सारी महिलाओं के साथ ऐसा होता है कि उनसे खाना नहीं खाया जाता, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा कमज़ोरी आ जाएगी। बच्चे का डेवलपमेंट कैसे होगा अगर आप डेली सही से पूरा खाना नहीं खाएंगी। आज का वीडियो फुल सोल्यूशन लेकर आया है। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका YouTube mom channel में। यहाँ पर आज मैं कुछ अमेजिंग, बहुत ही यूजफुल और जब आप इन आइडियाज़ को फॉलो करेंगी तो इंस्टेंट रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो आइए हम जानते हैं। भूख नहीं लगना कई बार विटामिन बी ट्वेल्व, आयरन की कमी से भी होता है। तो I hope कि pregnancy में आपके डॉक्टर ने जो भी मेडिकेशन आपको दी है आप उसे रेगुलर ले रही हैं, लेकिन जो बॉडी के अंदर इश्यूज हैं, नहीं खाया जा रहा है, उनको हम इन टिप्स से सॉल्व कर सकते हैं। Number one, watery fruits, salads जैसे कि तरबूज है, खीरा है, इनको आप खाएं। और जब आप इनको कट करते हैं, इनको तैयार करते हैं खाने के लिए, काला नमक और काले मिर्च का इस्तेमाल करें। ये आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए। इनको खाने के बाद थोड़ा सा वॉक करें आप। थोड़ा वॉक करने के बाद धीरे-धीरे इसका इफेक्ट बढ़ेगा और आपकी भूख खुल के लगेगी। इसको आप रूटीन में भी फॉलो कर सकती हैं। जीरा पानी, जीरे को भून के पाउडर बना के रख लें। एक गिलास पानी लें, थोड़ा जीरा पाउडर, थोड़ा सा हनी, थोड़ा नींबू का रस उसमें ऐड करें और उसको गर्म या नॉर्मल पानी में प्रिपेयर करके पिएं। ये खाना खाने के बाद भी आप कर सकती हैं। इसमें काफ़ी फाइबर है और ये डाइजेशन को बहुत अच्छे से स्टिमुलेट करता है। आपकी भूख बहुत खुल के और बहुत अच्छी लगती है। अजवाइन की चाय, अजवाइन भूख बढ़ाने वाला होता है। हमेशा से अजवाइन को भूख बढ़ाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, पेट अच्छा रखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो अजवाइन को ऐसा यूज़ करेंगे जिससे कि इंस्टेंट आपको फ़ायदा हो। थोड़ी सी अजवाइन, दो तीन चुटकी अजवाइन को डेढ़ कप पानी में उबालें, एक कप बच जाए तो छान लें, हनी और नींबू का रस मिलाएं। खाना खाने के बाद में इसको यूज़ करें। pregnancy में इसको खाली पेट नहीं पीना है। तो ये जो चाय है, ये जो ड्रिंक है, ये टेस्टी भी है और बहुत जल्दी असर देगी, गैस, ब्लोटिंग सबसे रिलीफ कर देगी आपको और भूख बहुत अच्छी लगेगी आपको। याद रखें कि जब भी आपको pregnancy में डाइजेस्टिव इश्यूज हैं, भूख नहीं लग रही है, एसिडिटी बढ़ गई है, तो ऐसे में कोई भी भारी खाना जैसे कि पनीर की सब्जी हो गई, फास्ट फूड हो गए जिसमें बहुत ज़्यादा क्रीम, बहुत ज़्यादा फैट यूज़ हुआ है, बहुत हैवी मिठाइयाँ हैं, बेकरी आइटम्स हैं, दूध की चीज़ें हैं जो बहुत दूध को उबाल कर बनाई हैं, खीर वगैरह है, रबड़ी जैसी चीज़ें हैं, इनको कम खाएं या ना खाएं, थोड़ा रुक जाएं, एक बार डाइजेशन को फिर से रूटीन में आने दें। भारी चीज़ से बचना आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भूख नहीं लग रही है तो इंटरमिटेंटली अगर कभी कुछ आप स्नैक्स में मीठा खा ले रहे हैं तो उससे बचें, मीठा खाना रोक दीजिए। एक बार को स्ट्रेस कम लीजिए, भूख बहुत अच्छी लगेगी, बिल्कुल खुल के लगेगी और आप अपने फूड को खूब इंजॉय कर सकेंगे। Hope you like this video, do subscribe the channel. Thanks for watching.